हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Parag Milk Foods Ltd से रिलेटेड। पराग मिल्क की अगर हम बात करें तो हम पहले अपने चैनल पे चलते हैं और आपको दिखाऊँगा कि थ्री मंथ्स पहले, ठीक है, थ्री मंथ्स पहले यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड वीडियो बनाई गई थी और उस टाइम अगर प्राइस की बात करें दो सौ रुपये से काफ़ी नीचे यहाँ पर चल रहा था और आज यहाँ पर हम देखें तो ये शेयर 263 का यहाँ पर लेवल इसने टच करता हुआ नजर आया है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, इस तरीके से वीडियो हम बनाते रहते हैं और आपके लिए अच्छे अच्छे शेयर यहाँ पर ढूंढ के लाते रहते हैं जहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आते हुए दिखाई देते हैं और सारे के सारे स्टॉक स्मॉल कैप होते हैं, तो हमारे इसलिए हमारे चैनल का नाम I am small cap investor भी है, ठीक है। तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को भी ऑन करें ताकि सारे वीडियोस मिले। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी होती है आपको, चीज़ों को सीखने के मस-, मतलब से बनाया जाता है, तो इसलिए उस चीज़ को आपको देखना है, वीडियोस देखने हैं तो सीखने का मौका मिलेगा। और दूसरा तरीका और है जिसके रिलेटेड हम बातें करेंगे। तो पराग मिल्क, यहाँ पर आप देख सकते हैं पराग मिल्क, ठीक है, इससे रिलेटेड वीडियो बनाई तो यहाँ पर शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया, तीन महीने के अंदर अंदर अच्छे खासे RETURN यहाँ पर देता हुआ नजर आया। थ्री मंथ्स की अगर मैं बात भी करूँ तो थ्री मंथ्स, अ, लगभग लगभग यहीं पर ही होता हुआ नजर आया होगा, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक भी आप देखोगे, ठीक है, अगर मैं थ्री मंथ्स यहाँ पर भी ले लेता हूँ, ठीक है, इस, इसके आसपास, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि चालीस पचास परसेंट के RETURN आपके यहाँ पर बनते हुए नजर आ गए, ठीक है, तीन महीने के अंदर अंदर। पहली बात। दूसरी बात, अगर आपको सीखना है, ठीक है, वीडियोस के थ्रू सीखिए, और अच्छे से सीखना है तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर सकते हो। Basics to advance technical research, fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से शेयर लेना है, कौन सा शेयर लेना है, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जवाब ढूंढिए। जब इसके जवाब ढूंढोगे तो पैसा बनेगा, ठीक है। तो वो ही हम सिखाते हैं। थ्री मंथ्स का हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, पूरा टेक्निकल, पूरा फंडामेंटल सिखाते हैं। बीस हजार रुपए कोर्स की कीमत, बड़ी सस्ती, जहाँ पर पचास हजार एक लाख रुपए ले जाते, कुछ नहीं सिखाते, हम यहाँ पर सिखाते हैं। दूसरी बात, आ, ये कोर्स की कीमत एक तारीख से पच्चीस हजार होने वाली है, ठीक है, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। और साथ में अगर किसी को काम करना है तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में आप काम कर सकते हो। उसका बेनिफिट क्या होगा, उसका बेनिफिट ये होगा कि हमारे ग्रुप है, हम उस ग्रुप में लोगों को ऐड करते हैं और यहाँ पर आप देखोगे three months to twelve months holding period वाले स्टॉक्स हम देते हुए नजर आते हैं, वेल्थ क्रिएशन वाले, तो आपको पता चल रहा होगा। यहाँ पर देखिए, ठीक है, हम अपने देते रहते हैं। यहाँ पर आप देखोगे शेयर पर शेयर इस तरीके से भागते हुए नजर आते हैं, वो छोड़ते हैं। अभी हम यहाँ पर बात करते हैं क्या, यहाँ पर देखिए फाइव मंथ्स Twenty days Parag milk double hundred percent return. तो यहाँ पर देखिए पराग मिल्क को दिया गया था, ठीक है, हमने अलग अलग TRGET दिए थे, TRGET 158, फिर उसके बाद 276, फिर 367, ये TRGET दिए थे। और ये शेयर प्राइस उस टाइम यहाँ पर अगर आ, यहाँ पर आप मेरे ग्रुप में होते तो आपको पता चलता कि जब पाँच महीने पहले दिया था तो एक सौ तीस रुपये पे शेयर चल रहा था, डबल के TRGET हमने दिए थे और वहां पर पैसे बने भी। और वीडियो में अभी आप देखोगे 200% के RETURN अपॉर्चुनिटी मैंने यहाँ पर लिख रखी है। तो इस चीज को याद रखना है कि हम मेहनत करते हैं अच्छे शेयरों पे और वहां पर अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आता है। तो इन नंबरों पर नोट करके COURSE साथ में आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमें कॉल मैसेज करिए, साथ में काम करने का मौका आपको मिल सकता है और हम यहाँ पर साथ में मिलकर काम कर सकते हैं। तो पराग मिल्क की अगर बात करें, पराग मिल्क एक अच्छा खासा नाम है, ठीक है। आपने पराग मिल्क के नाम से कुछ शायद प्रोडक्ट भी यूज कर रहे होंगे, जैसे कि हम बात करें गोवर्धन घी, जो कि यहाँ पर आपको मिलता हुआ नजर आता है, काफी अच्छा इनका घी भी है, ठीक है। और इसकी बात करें तो 35% यहाँ पर लीडर, 20% का मार्केट शेयर यहाँ पर लेके रख रखा है गोवर्धन घी ने, ठीक है। और अलग-अलग इनके ब्रांड है, जाके आप देखोगे इनके ब्रांड के रिलेटेड आप ब्रांड्स तो आपको पता चलेगा। गोवर्धन, ठीक है, घी, इसके अलावा यहाँ पर मक्खन, इसके अलावा यहाँ पर चीज इनके मिलते हुए नजर आते हैं, ठीक है। इनके दही मिलते हुए नजर आते हैं, इनके अलग-अलग चीजें इन आती हुई दिखाई देती है, शेक्स आते हुए दिखाई देते हैं। तो अच्छा खासा कंपनी काम करती हुई दिखाई दे रही है आ, और अच्छा खासा काम करती हुई नजर आती है। तो आप इस शेयर की तरफ ध्यान दोबारा दे सकते हैं। अब आगे क्या, ठीक है, शेयर तो डबल हो गया, क्या डबल हो गया तो खत्म हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आगे भी और कुछ बचा हुआ है, उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो मार्केट कैप की बात करें, 3000 करोड़ की मार्केट कैप है, जहां हम यहाँ पर 3000 का मतलब है स्मॉल कैप, हमारे चाहे शेयर का नाम भी I am SMALLCAP Investor इसलिए ही रखा है हमने। पी की बात करें 38 इंडस्ट्री का 43, तो अभी भी सस्ता नजर आता है, बट पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, मैं हमेशा बताता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नहीं है, लॉन्ग टर्म का विजन नहीं बनाना है। 72% का डेट है, जीरो प्लेजिंग है, ठीक है। 263 का इसने हाई लगाया है, 130 पे हमने अपने शेयर यहाँ पर लोगों को बताया था, उसके बाद डबल होता हुआ नजर आया, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं कि जब ये शेयर आया था 2016, 17, 18 में, तो इसने एक 300 350 का हाई बनाया, गिरावट हुई और उसके बाद अब देखोगे शेयर यहाँ पर उसी रेंज की तरफ जाता हुआ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी बात हम देखें तो यहाँ पर इस शेयर की तरफ नजरें बना सकते हो क्या कि इस कंपनी लगातार अच्छा खासा काम कर रही है, यहाँ पर क्वार्टरली ईयरली बेस पे अच्छी खासी सेल्स बढ़ रही है, कंपनी के नंबर्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, मार्जिन बढ़ रहे हैं, कंपनी का प्रॉफिट आ रहा है। इसके अलावा ईयरली बेस पे भी परफॉर्मेंस कंपनी की अच्छी खासी यहाँ पर दिखाई देती है, ठीक है। और ईयरली बेस पे रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के रिजर्व्स बढ़ रहे हैं।
साथ में बोरोइंग की बात करें तो बोरोइंग कम, बोरोइंग भी साथ साथ थोड़ी बहुत बढ़ती हुई नजर आ रही है। वर्किंग प्रोग्रेस में 59 करोड़ रुपीस लगा रखे हैं, 5 करोड़ का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें 17 करोड़ रुपए का कैश भी है और पॉजिटिव कैश फ्लो दिखाई दे रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर्स के पास 41.63% की होल्डिंग एज इट इज बनी हुई है, जहाँ पर सितंबर 2022 में घटा ली थी, यहाँ पर बढ़ाते हुए नजर आए हैं। एफ आई की होल्डिंग की बात करें, एफ आई थोड़े से पीछे हटते हुए पहले कम थे, फिर उसके बाद बढ़ाया, फिर थोड़ा सा बेचा, वो चलता रहता है बेचना खरीदना। बट यहाँ पर एक चीज दिखाई दे रही होगी, D I Is, D I Is लगातार 3% से 8% पे लेके गए हैं, पब्लिक की होल्डिंग लगातार कम हो रही है। ये सारी चीजें क्या है, पॉजिटिव फैक्टर है। और 41 में भी देखोगे तो इंटरनेशनल फाइनेंस ने 5.76%, P N P N S commercial ने 3.39%, वी आई आईज फाइनेंस ने 3.842% और इस क्वार्टर में तो हिस्सेदारी बढ़ाई भी है, तो अच्छी खासी होल्डिंग यहाँ पर नजर आती है। इसके अलावा दिसंबर 2023 में सिक्स सेंस इंडियन अपॉर्चुनिटी ने, अपॉर्चुनिटीज ने, ठीक है ना, यहाँ पर आप देखोगे तो इतने सारे SHARE खरीदे हैं, इस भाव पे SHARE खरीदे हैं, ये नवंबर में भी इन्होंने यहाँ पर खरीदा है, तो जून से ही लगातार खरीदते हुए नजर आ रहे हैं, लगातार सिक्स सेंस वाले यहाँ पर, यहाँ पर अलग ही सेंस लगा रहे हैं और ये यहाँ पर अच्छे खासी होल्डिंग अपने बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि अच्छी बात है, ठीक है, SHARE के लिए एटलीस्ट अच्छी बात है। और उसी वजह से आप देख भी रहे हो SHARE में एक तेजी होती हुई नजर आ रही है। 35% का मार्केट में यहाँ पर डोमिनेंट प्लेयर इन चीज, चीज में 35% का मार्केट SHARE भी है। अब क्या SHARE में क्या खत्म हो चुका है, क्या भागता हुआ नजर आ रहा है, वो सब चीज से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देंगे नहीं, ठीक है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और बहुत जल्दी ये भी रिकमेंडेशन देंगे। जस्ट थोड़ा सा वेट, थोड़ा सा एग्जाम्स वगैरह चल रहे हैं, once I will complete with that, ठीक है, लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे, आ, अच्छे से हम काम करते हुए नजर आएंगे। इन नंबरों पर नोट कर सकते हो, साथ में यहाँ पर काम कर सकते हो, बेसिक्स टू एडवांस कोर्स कर सकते हो, सीख सकते हो, सीखोगे <coughs> तो यहाँ पर to earn more first learn more, ठीक है, ये मैंने खुद की लाइफ में देखा है, तो उस चीज को आप अप्लाई कर सकते हो। SHARE ऑलरेडी डबल हो चुका है, क्या अब और भी अपॉर्चुनिटी है? डेफिनेटली और भी अपॉर्चुनिटी है। क्या अपॉर्चुनिटी है कि SHARE अब धीरे धीरे हेड यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये SHARE के लिए एक यहाँ पर रेजिस्टेंस है, ठीक है, जो इसे ऊपर जाने से थोड़ा बहुत रोक सकता है। यहाँ से थोड़ा सा SHARE नीचे आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है, यहाँ से नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है थोड़ा बहुत SHARE. और जिस दिन ये 267 के लेवल को सक्सेसफुली क्रॉस करेगा, उसके बाद ये SHARE हेड करेगा टुवर्ड्स what, towards यहाँ पर two three seventy one, three seventy three के TARGET के लिए, जो कि मैंने ऑलरेडी पहले भी बताया था। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपके पास स्टिल अभी भी कितने परसेंट की अपॉर्चुनिटी है, लगभग 41% की अपॉर्चुनिटी है। और याद रखिएगा, जर्नी जब शुरू हुई है, ठीक है, खत्म नहीं हुई है। ये SHARE कहाँ पर जा सकता है, कहाँ तक यहाँ पर RETURN दे सकता है, उसके बारे में भी अगर मैं एडवांस में प्रेडिक्शन करूँ, ठीक है, आज हो सकता है मैं गलत भी हो सकता हूँ, बट मेरे सही सक्सेस सही होने के चांसेस लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट रहते हैं, ठीक है। तो सेवेंटी एटी परसेंट अगर मैं सही रहता हूँ तो ये शेयर यहाँ पर सात सौ रुपये का लेवल दिखा सकता है। टू फिफ्टी एट पे चल रहा है, सात सौ रुपये तक जाता है तो लगभग लगभग आपके 165% के RETURN यहाँ पर होते हुए नजर आ रहे हैं। और ये शेयर को मैं हमने वन थर्टी रुपीज़ पर दिया था, तो वन थर्टी से अगर यहाँ तक ये जाता है तो लगभग लगभग आपके चार सौ परसेंट के RETURN बन जाते हैं, पैसे चार गुना हो जाते हैं। तो जब चार गुना पैसे बनते हैं ना तो ऐसे ही बनते हैं। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। और अगर मैंने ये लेवल दिए हैं तो कुछ सोच के दिए है, उसके साथ में कुछ टर्म्स एंड कंडीशन भी मेंशन होती है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। वो टर्म्स एंड कंडीशन क्या है वो मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकता, बट इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि आ, शेयर अच्छे जब चूज करोगे तो कुछ सोच समझ के ही करना, स्टडी करके करना, ठीक है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को खुद की स्टडी करके लेना, आ, ऐसे ही किसी के कहने पर नहीं कूदना है, चाहे मैं हूँ चाहे ए बी सी डी कोई भी हो। और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। और सीखने के लिए मैं कह चुका हूँ कि ये नंबर्स हैं, नोट कर सकते हो, सीख सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। और सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को, हिट ऑल नोटिफिकेशन को। Thank you so much, God bless.